Hello students, welcome back to Tayari Online. मैं हूं सुधा। आज के वीडियो में हम कवि Jaishankar prasad ji का जीवन परिचय जानेंगे, जो लिया गया है कक्षा 10 के Hindi पाठ्यपुस्तक Kshitij भाग 2 के अध्याय 4 से। जैसा कि हम सब जानते हैं बच्चों, Jaishankar prasad ji Hindi साहित्य के महानतम कवियों एवं लेखकों में से एक माने जाते हैं। Jaishankar prasad ji एक प्रसिद्ध Hindi कवि, नाटककार, उपन्यासकार तथा निबंधकार थे। ये Hindi छायावादी युग के चार स्तंभों में से एक थे। अब इन चार स्तंभों में कौन-कौन थे? तो एक थे Jaishankar prasad ji, दूसरे थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, तीसरे सुमित्रा नंदन पंत जी और चौथे स्थान पे थी महादेवी वर्मा। तो ये चार स्तंभ थे छायावादी युग के। Jaishankar prasad ji का जन्म 30 जनवरी 1889 ईस्वी में उत्तर प्रदेश में वाराणसी में हुआ। उन्होंने अपनी पढ़ाई घर पर ही की। उन्होंने घर पर ही संस्कृत, Hindi, फारसी का अध्ययन किया। उनका निधन 15 नवंबर 1937 में 48 वर्ष की आयु में हो गया। चलिए उनके द्वारा लिखित प्रमुख काव्य कृतियाँ देखते हैं। तो देखिए, चित्रधारा, कानन कुसुम, झरना, आंसू, लहर और कामायनी, ये उनके द्वारा लिखित प्रमुख काव्य कृतियाँ हैं। जब हम काव्य कृतियों की बात कर रहे हैं तो आपको बता दें कि प्रसाद जी की प्रथम काव्यकृति उर्वशी को माना जाता है। उर्वशी इनकी प्रथम काव्यकृति है और इसका प्रकाशन किया गया था 1909 में। उसके बाद प्रसाद जी की प्रथम छायावादी काव्यकृति है झरना। याद रखिएगा, झरना प्रसाद जी की प्रथम छायावादी काव्यकृति है। और उनकी अंतिम काव्यकृति है कामायनी, जिसमें 15 सर्ग है। कामायनी के लिए उन्हें मंगला प्रसाद पारितोषिक से भी सम्मानित किया गया। कवि के साथ साथ वे सफल गद्यकार भी थे। अब देखिए उनके कुछ प्रमुख नाटक हैं, अजात शत्रु, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, ये सभी उनके द्वारा लिखित नाटक हैं। और उनके द्वारा लिखित 3 उपन्यास हैं, कंकाल, तितली और इरावती। इरावती जो है वह उनकी अधूरी उपन्यास है। और उन्होंने आकाशदीप, आंधी और इंद्रजाल जैसे अनेक कहानी संग्रह भी लिखे हैं। प्रसाद का साहित्य जीवन की कोमलता, माधुर्य, शक्ति और ओज का साहित्य माना जाता है। छायावादी कविता की अतिशय काल्पनिकता, सौंदर्य का सूक्ष्म चित्रण, प्रकृति प्रेम, देश प्रेम और शैली की लाक्षणिकता उनकी कविता की प्रमुख विशेषताएं हैं।
इतिहास और दर्शन में उनकी गहरी रुचि थी, जो उनके साहित्य में स्पष्ट दिखाई देती है। तो आप सबको Jaishankar Prasad ji का जीवन परिचय कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। तो मिलते हैं आपसे Jaishankar Prasad ji की कविता आत्मकथ्य के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।